हैलो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए holy concept photo editing लेके आ हूँ जो आप लोग देख सकते हो पहले मेरी photo इस तरह की थी अब editing करके इस तरह की हो गई है तो आप भी बढ़ा सकते हो ऐसा photo तो बस आपको 5 step follow करना है मैं पूरी detail में बताऊंगा ये वीडियो को पूरा last तक द करते है फोटो रूम application के अंदर ये फोटो रूम के application के अंदर आ चुका है और automatically आपका बेग्राउंड जो है ठीक है पिक्साइट ओपेंड करने के बाद editing photo पे जाना है अपने जो बेग्राउंड जो है ना डाउनलोड कर रखा है मैं बेग्राउंड इस बेग्राउंड का लिंक आपको description में देदोगा वाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो या फिर मेरे telegram चैनल पर जाकर डाउन करना है यह मैंने कर लिया ठीक है आपको भी ऐसे ही करना है और अब क्या करना है थर्ड स्टेप में है मुझे बेग्राउंड को मिक्स करना है ठीक है तो बेग्राउंड को अपने photo के recording मिलाना है तो कैसे करेंगे तो उसके लिए मैं png दे रखा हूं जो जो png यूज कर रहा अब फिर से मैं क्या करूंगा इस्टिकर पर जाओंगा रिशेंड में मैंने यूज किया एक png यह वाली देख सकते हो आपको मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में वहां से डाउनलड कर लेना आप ठीक है यह वाली मैं कुछ ऐसे अर्जिस्ट कर रहा हूं यह देखोग अब इसे इरेजर टूल पर जाएंगे और हाटनेस को कम करेंगे और नीचे वाला पार्ट जो है अलका-अलका सा इरेज कर देंगे तो यह हमारे बैक्राउंड में मैच हो जाएगा ठीक है गाइस और यहां से आपको अभी कुछ भी यहां से यह वाला से नहीं करना है ठीक ह तो आपको अब क्या करना है फिर से एड पर जाना है और एक प्येंजी लेना है यह वाला और एड कर लेते हैं इसको मैं सट पर दूँगा सट पर देने के बाद इसका यह बोलते हैं ब्लेंड ब्लेंडिंग चेंज कर लेते हैं ठीक है इसक्रेन मल्टिप्लाइ कर देते हैं इसको duplicate करके इधर भी दे देंगे ठीक है अब लग रहा है ना गाईस और set पे भी clear पड़ा है अब फिर से add पे जाएंगे add पे जाने के बाद ये rate वाला clean लेंगे इसे भी add कर लेंगे add करने के बाद इसको हम hand पे लगाना है और eraser tool लेके extra part जो है अब इसका भी blending mode change कर लेंगे इसको multiply कर देंगे ये देख सकते हो गाईस फिर से आपको add tool पे जाना है और फिर से ये ये वाली color ले लेना है असमानी वाली और इसको जो है अपने face पे देना है इसकी blending mode change करोगे ना गाईस तो ये हरा हो जाएगा अभी दिखात तो हुण है multiply कर देना है blending mode ये देखो गाईस ये हो गया जंगाली रंग ठीक है इसको erase कर देंगे हम लोग extra part erase कर देना है आपको ये extra part erase हो गया face पे देना है अब इसे hand पे देना है ठीक है यहाँ पे hand है यहाँ पे देना है और extra part जो है erase कर देना है एक color और देना है red color वाला ठीक है red color वाले को ले लेते हैं हम लोग add photo पे जाके ये रहा add photo पे जाके मैंने ले लिया red color की png ये हमारे गाल पे देना है guys ठीक है इसका भी blending mode change कर लेते हैं हम लोग यहाँ से blending mode हो गया change erase नहीं अभी क्या करना है इसको अच्छे से adjust करना है पर देखना है ये रहा यहाँ पे कर लेते हैं अच्छे से extra part जो है ना erase कर लेना आपको ये हो गया erase अब इससे done कर लेंगे done करने के बाद आपका देख सकते हो वोली वाला कितना awesome लग रहा है और एक काम कर सकते हैं आप लोग और एक काम कर सकते हैं बताता हूँ add photo पे जाना है फिर से यह read वाला color लेना है और add कर लेना है और यहाँ पे आपको नीचे में लगा देना है ठीक है यह हमारा पूरा background मैच हो चुका है मैच हो चुका है उसके बाद आप लोगो क्या करना है यहाँ से done करना है Done करने के बाद आपको क्या करना हैboarding Retus में जाना है Retus में करने के बाद आपको HD प्रोटेट कर देना है देना के बाद आपका photo enhance हो जाएगा सबसे last step यह देख सकते हो गया आपका फोटो एकदम इनेंस हो चुका है फुरा HD quality में आप इसे कम भी कर सकते हो आप ज्यादा भी कर सकते हो आपके फोटो के हिसाब से आप कर लेना ठीक है यहां से डन कर देते हैं हम लोग उसके बाद ड्रॉटुल में जाके यहां से डन कर देते हैं और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरू कर लेना थैंक यू सो मच गाइस